नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रदेश का भरोसेमंद news channel India news Rajasthan. मैं हूँ आपके साथ सोनाली तोमर। स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम बोलिए राजस्थान में। आज हम बात करेंगे रीट पेपर लीक मामले में। अशोक गहलोत सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। कैबिनेट बैठक के बाद मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और रीट की लेवल टू परीक्षा रद्द करने का निर्णय भी लिया है। वहीं शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डीपी जारोली को बर्खास्त कर दिया गया है। साथ ही रिटायर्ड हाईकोर्ट जज की अध्यक्षता में एक जाँच कमेटी बनाई गई है जो इस मामले की जाँच करेगी। तो सवाल ये उठता है कि क्या पेपर लीक की वजह से सरकार ने रद्द की है लेवल टू की परीक्षा? एसओजी जाँच को छोड़कर सीबीआई जाँच की मांग कितनी सही है, जो कि सारे खुलासे एसओजी ने किए हैं। क्या इस मुद्दे पर विपक्ष राजनीति करता हुआ नजर आ रहा है? आरबीएससी चेयरमैन डीपी जारोली को बर्खास्त करने पर आप क्या कहेंगे? राज्य सरकार की भ्रष्टाचार पर जीरो टॉलरेंस की नीति कैसी है? इन्हीं सभी सवालों के जवाब जानने के लिए बोलियो राजस्थान की टीम ने प्रदेश के अलग अलग शहरों में जाकर लोगों से बात की है और उनकी राय जानी है। तो चलिए सबसे पहले आपको ले चलते हैं कोटा, जहाँ हमारे संवाददाता ने लोगों से बात की, उनकी राय जानी है। आपको दिखाते हैं इस खास रिपोर्ट के जरिए।
बड़ा निर्णय लिया है। जो सेकंड ग्रेड का रीट परीक्षा का पेपर था उसको पूरी तरह रद्द कर दिया गया है। लगातार राज्य सरकार पर विपक्ष निशाना साध रहा था, उस कड़ी में राज्य सरकार ने एक अहम फैसला लिया है। इस फैसले के बारे में क्या है युवा वर्ग की राय, इस इस पर बात करने के लिए हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं। रीट भर्ती परीक्षा का सेकंड फेज का जो पेपर था वो पूरी तरह रद्द कर दिया गया, क्या आपके विचार हैं, क्या राय है?
जी, जिस तरह से राजस्थान में राजनीति चल रही है, एक आरोप लग रहे हैं, दूसरी तरह से प्रत्यारोप लग रहे हैं, ये सिलसिला चलता रह रहा है। मगर इसमें जो पिस रहा है वो एक विद्यार्थी वर्ग है। विद्यार्थी वर्ग इतना परेशान हो चुका है, पहले अब उनकी परीक्षाएँ करवाई, विद्यार्थी दूर दराज से आए, होटलों में रहे, किराया दिया, सब कुछ करा, पर अब उनके एग्जाम के फॉर्म भरे उन्होंने, उन सबका पैसा लगा है। तो अब वो गई गरीब विद्यार्थी जब इतना पैसा खर्च करके एक परीक्षा की तैयारी करके परीक्षा देता है, फिर उस क्या इतना बड़ा उसके साथ खेल खेला जाता है, परीक्षाओं को नक, नकल करवा दी जाती है परीक्षाओं में, फिर पेपर को रद्द कर दिया जाता है, तो इस तरह का मजाक चल रहा है। परंतु अभी भी रद्द करने के बाद भी थमा नहीं है ये सिलसिला। अब विद्यार्थियों के लिए इन्होंने दो स्तर पर परीक्षा कर दी है, पहले एलिजिबिलिटी टेस्ट लेंगे, फिर प्रतियोगी परीक्षा करवाएँगे उनकी, तो विद्यार्थियों को डबल तैयारी करनी पड़ेगी, पुनः शुरू से मेहनत करनी पड़ेगी, वापस फॉर्म भरने पड़ेंगे, वापस परीक्षा देने जाना पड़ेगा, तो ये बहुत लंबा सिलसिला खिंच चुका है। दूसरा, अभी भी हम ये मांग करते हैं कि अगर ये परीक्षा वापस हो रही है, सरकार इसकी क्या गारंटी देती है कि ये परीक्षा में वापस धांधली नहीं होगी, क्योंकि अभी उच्च स्तर पे सबको पता है लोग गिरफ्तार हो रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि मंत्री लेवल तक के लोग इसमें जुड़े हुए होंगे, तो उन पे कार्रवाई होनी चाहिए। दूसरा, काफ़ी लोग इस रीट का सहारा लेके जो ईमानदार लोग हैं, ईमानदार शिक्षक हैं, उन पर भी आरोप लगा के उनकी धवी को दूलित दूलित करने की साजिश रची जा रही है, जो कि काफ़ी गलत है। एक ईमानदार शिक्षक जो अपनी विद्यार्थियों को केवल पढ़ाता है, उनको इस में संलिप्तता से जोड़कर आप उनका विद्यार्थियों का ही नुकसान कर रहे हो, तो इस तरह के कार्रवाई, इस तरह के किसी की इमेज को ख़राब ना करा जाए और जो कार्रवाई करवाई जाए वो सीबीआई से करवाकर एक उचित कार्रवाई करवाई जाए।
एसओजी की जांच पर भरोसा है या नहीं है आम आदमी को या आम विद्यार्थी को?
सी एसओजी की जांच पर आप ही मुझे ये बताइए, एसओजी कर, काम करती है राज्य सरकार के निर्देश पर। अब जैसा कि राज्य सरकार के ही कर्मचारी इसमें पकड़ाई में आ रहे हैं उच्च स्तर के, तो ये तो माना जा सकता है कि ऊंचे लेवल पे इस पेपर को लीक करवाया गया है। तो अगर जब इस इससे बड़े लेवल पे सरकार के द्वारा ये साजिश है, सरकारी कर्मचारी इसमें संलिप्त हैं, तो क्या एसओजी पे भरोसा करा जाना चाहिए? तो इसलिए हमें एसओजी पे भरोसा नहीं है। हम ये मांग करते हैं कि सीबीआई की जांच हो ताकि जो भी है असलियत वो सामने आ जाए।
जारोली को क्या बर्खास्त कर देना चाहिए क्या?
जी, अगर उनकी संलिप्तता पर पहले जांच हो रही है, जिस तरह से भी जांच हो रही है, उसकी जांच को अगर एसओजी ढंग से नहीं कर रही है तो सीबीआई की जांच करवा के जो भी उनकी संलिप्तता है उनके बर्खास्त करके उचित से उचित उनको दंड देना चाहिए, क्योंकि ये विद्यार्थियों के साथ बहुत गलत हुआ है।
राज्य सरकार के कई अधीनस्थ कर्मचारी इस रीट पेपर भर्ती परीक्षा लीक मामले में सामने आए हैं और कईयों की गिरफ्तारी हुई है। इससे किस तरह का संदेह आप लोग सोचते हैं?
जी, छोटे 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 लोगों की गिरफ्तारी धीरे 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 होती जा रही है। जब आप ये बोल रहे हैं कि 300 लोगों के पास पेपर पहुंचा, अखबारों में भी हम पढ़ रहे हैं, मीडिया पर भी हम देख रहे हैं कि इतने लोगों के पास पेपर पहुंचा, तो पहुंचा कैसे? मतलब इतनी खामियाजा सरकार ने, इतना बड़ी मतलब मिस्टेक है क्या सरकार की मैनेजमेंट में कि इतने बड़े स्तर पे पेपर लीक हो गया है और आप धीरे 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 एक एक आदमी, दो दो आदमी पकड़ाई में आ रहे हैं, तो जो मेन सरगाना इसका है वो कब पकड़ाई में आएगा? या तो अगर सही कार्रवाई नहीं हो रही है तो सीबीआई को जांच सौंप दी जाए ताकि सीबीआई इस पर सही जांच कर कर जो भी इसमें उच्च से उच्च स्तर के लोग संलिप्त हैं उन पर कार्रवाई करवाए।
राजस्थान में रीट भर्ती परीक्षा मामला बड़े जोर शोर से विपक्ष उठा रहा है, किस तरह से देखते हैं एक युवा और विद्यार्थी होने के नाते?
रीट की परीक्षा को निरस्त करके जो सरकार कर रही है वो सिर्फ एक उसको राजनीतिक मुद्दा बना रही है और खुद सीबीआई जांच से बचना चाह रही है। इसको निरस्त करके सिर्फ बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, क्योंकि जिन बच्चों ने मेहनत की है उनका तो भविष्य खतरे में ही है एक तरीके से। जो बच्चे शुरू से मेहनत करते आ रहे हैं और अब तक मेहनत कर रहे थे और एंड टाइम पे उनकी परीक्षा को निरस्त कर दिया जा रहा है, तो ये विद्यार्थियों के साथ गलत किया जा रहा है, तो सीबीआई की जांच होनी चाहिए।
सीबीआई की जांच होनी चाहिए। किस तरह का मुद्दा जो विपक्ष उठा रहा है कहाँ तक सही है? क्या रीट भर्ती परीक्षा में एक बड़ा घोटाला हुआ है आपकी नज़र में?
हाँ, घोटाला तो हुआ है, पर विपक्ष जिस तरह से आ, कुछ ईमानदार शिक्षकों पर मुद्दा उठा रहा है वो एकदम ईमानदार है और इस रीट परीक्षा में बहुत बड़ा घोटाला तो हुआ ही है, पर मैं अशोक गहलोत जी ने जो ये फैसला लिया है कि ये जो रीट लेवल टू को रद्द करके वो बहुत अच्छा फैसला लिया है। और मैं चाहता हूँ कि ये विपक्ष नेता जो ये ईमानदार शिक्षकों पर जो धांधली आवाज़ उठा रहे हैं, जो
कहीं ना कहीं रीट भर्ती परीक्षा एक बड़ा मुद्दा है। जब सरकार ने रीट लेवल टू को पूरी तरह से रद्द कर दिया गया है, तो क्या लगता है कि अब जो विपक्ष का जो हल्ला बोल कार्यक्रम है वो कहीं ना कहीं थमेगा?
ऐसा लग तो नहीं।
बोले राजस्थान में आगे और बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले आपको सीधे ले चलते हैं जहाँ सीएम अशोक।